आज हम करेंगे दो luxury AMOLED calling smart watch को compare क्योंकि इन दोनों ही smart watches में आप लोग को almost same features देखने को मिलने वाले हैं और इन दोनों smart watch को जो price है वो भी लगबग same ही देखने को मिलेगा तो चलते हैं फटावर्ट comparison स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या क्या हैं के अंदर features कैसी इनकी build quality कैसे work करते हैं sensors कैसी calling quality सारी चीजों के बारे में detail में बात करेंगे वीडियो में तो end तक आप लोग बने रहना इसमें से एक आती है पेबल की तरफ से पेबल कॉस्मोस वोल्ट और दूसरी अभी हाली में लाँच हुई है फायर बोल्ड के तरफ से फायर बोल्ड डैगर लक्स तो यहर दोनों ही smart watches अपने प्राइस को justify करती है और काफी strong quality के साथ आती ही दोनों smart watches तो वीडियो को start कर लेते हैं लेकिन उससे पहले मैं आप लोग से request करने चाहूँगा अभी तक आप लोग उन्हें चैनल को subscribe नहीं किया तो फट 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 सब्सक्राइब कर लो और ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like जरूर कर देना सबसे पहले बात करेंगे दोनों watch के build and design के बारे में तो यहाँ पर आप लोग खुद भी देख सकते हो दोनों ही smart watches काफी strong quality के साथ आती है मतलब कि यहाँ पर आप लोग खुद भी देख सकते हो fully metallic body देखने को मिल जाती है और काफी strong भी देखने में लगती है साथ ही साथ दोनों ही smart watches में आप लोग को 22 mm का metallic की strap भी provide किया गया है जिसके वैसे smart watch और बिजाता luxury देखने में लगती है और अगर बात करो पेबल की तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो side में एक working crown प्रोवाइट किया गया इसके लावा नीचे एक बटन भी देखने को मिल जाएगा crown को scroll करके आप लोग watch faces और man menu को change कर सकते हो इसके लावा नीचे वाले बटन को प्रेस करके आप लोग back जा सकते हो बागी back side की बात करो तो यहाँ पर glass mesh देखने को मिल जाएगा इसके लावा दोनों ही smart watch में आप लोग को speaker and mic provide किया गया है जिसके तुरू आप लोग Bluetooth calling को use कर सकते हो और वही बात करें fireball dagger lux के बारे में तो यहाँ पर भी आप लोग को side में दो बटन देखने को मिल जाते हैं उपर वाले बटन को press करके आप लोग main menu में चले जाओगे जहाँ पर watch के सारे features show जाते हैं साथी बात करें नीचे वाले बटन की उसको press करके आप लोग back चले जाओ बाले में भी यहाँ पर आप लोग खुद भी देख पार हो काफी tough and rough देखने में लगती है fireball dagger lux काफी बढ़िया quality लगी मुझे smartwatch की अब बात करेंगे दोनों smartwatch के features की तो सबसे पहले similar features की बात करना चाहूंगा दोनों ही smartwatch में आप लोग का 1.43 इंच की दोनों smartwatch में आप लोग कस्टम watch face भी लगा सकते हो जहां पर काफी बढ़िया color accuracy निकल के आती है इसके लावग दोनों smartwatch में आप लोग को 600 निट्स की brightness प्रोवाइट की गई है जिसकी बेसे display बिलकुल भी pixelate नहीं होती है काफी बढ़िया color accuracy देखने को मिलती है और दोनों smartwatch में आप लोग को दो AOD के watch faces मिल जाते हैं AOD की brightness भी काफी बढ़िया दोनों watches की बागी आप लोग खुद भी देख पार हो काफी बढ़िया visibility निकल के आती है AOD की भी इसको आप लोग outdoor में भी use कर सकतो कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी इसके अलावा other features की बात करें तो बागी पेबल में भी आप लोग को breathe mode provide किया गया जो के अलग name से show होता है मतलब कि यहां पर आप लोग देख सकते हो Zen mode के नाम से breathe mode वहीं बात करते हैं basic features के बारे पे तो दोनों ही smartwatch में आपको music control, camera control, weather forecast, stopwatch, alarm जैसे काफी सारे features मिल जाने साथी साथ बात करें water resistance के बारे मे तो यहां पर आपको दोनों watch में IP68 की rating provide की गई है तो आप लोग normal बारिश में दोनों watch को पहन के निकल सकते हो कोई भी दिक्कत आपको नहीं आने वाली battery backup की बात करें तो दोनों ही smartwatch में आप लोगो 70 company claim कर रही है बटा इन दोनों ही smartwatch को आप लोग normally 4-5 दिन use कर सकते हो अगर आप लोग AOD plus calling features use करते हो तो यहां पर आपको सिर्फ और सिर्फ एक से दो दिन का ही battery backup देखने को मिलने वाला है और इन दोनों ही smartwatch में आप लोगो female healthcare के भी support देखने को मिल जाता है जो कि females के लिए काफी जादा useful होता है और इसी कर साथ साथ दोनों watch में आप लोगो sports record का भी option provide किया गया है तो आप लोग जो भी sports activity करते हो उसको बाद में जाके check out भी कर सकते हो अब बात करते हैं different features की जो के बहुत जादा नहीं है जैसे मैं आप लोगो पहले बताया था दोनों ही smartwatch में लगबख similar features देखने को मिलते हैं different features में सबसे पहले पेबल की बात करना चाहूंगा इसी smartwatch में आप लोगो 8 sports mode देखने को मिल जाते हैं इसके लाव यहाँ पर आप लोग को working crown प्रोवाइट किया गया है वहीं बात करों fireball dagger के बारे में तो यहाँ पर आप लोगो 20 plus sports mode मिल जाते हैं इसी के साथ साथ यहाँ पर आप लोग आप लोग आपी जादा useful features भी प्रोवाइट किया गया जो कि है calculator का तो आप लोग daily life में इसको भी use कर सकते हो तो यही थे इसके कुछ different features अब बात करेंगे दोनों smart watch के UI performance के बारे में तो दोनों smart watch को अच्छे काचा time से मैं use कर रहा हूँ और आप लोग यहाँ पर खुद भी देख पा रहे हो दोनों watch के UI यह लगबग same perform करती है यहाँ पर आप लोग यहाँ पर खुद भी देख सकते हो same to same UI देखने को मिलती है दोनों smart watches में कुछ भी changes देखने को नहीं मिलता है और काफी smoothly work भी करती है lag या फिर hang जैसा issue face करने को मुझे नहीं मिला दोनों में से किसी भी smart watch में so UI के मामल में दोनों smart watches लगबग same perform करती है अब चलते हैं फटावट accuracy भी test कर लेते हैं और देखते हैं दोनों में से कौन सी smart watch ज़्यादा accurate data provide करती है हमें सबसे पहले यहां पर मैंने दोनों smart watch को पहन के अपना heart rate test किया है और आप लोग यहां पर खुद भी देख सकते हो अभी तक similar data देखने को मिलता है दोनों smart watches में but at the end यहां पर डाइगर लग ज़्यादा बड़ी परफार्म करती है वहीं बात करते हैं SPO2 की तो यहां पर दोनों smart watches काफी अच्छी तरीके से work करती है और लग बग similar data ही देखने को मिलता है दोनों smart watches में at the end भी यहां पर आप लोग देख सकते हो same to same reading देखने को मिलता है दोनों smart watches में ज़्यादा फर्क देखने को नहीं मिले का आप लोग ऑक्सिमीटर से सिर्फ और सिर्फ एक ग्रेडिंग का फर्क निकलके आता है बाकी में आप लोग साइस यही करूँगा किसी भी smart watch पर आप लोग इड़ाई मत किया करूँचाए किसी भी brands का हो सिर्फ कंडिशन में आप लोग medical equipment का ही यूज किया करो अब चलते हैं फटाबट calling test भी कर लेते हैं और देखते हैं दोनों इससे कौन से ज़्यादा बड़िया को फाम करती हैं हापे अब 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 दोनों वाच की कॉलिंग क्लिप्स आप लोगों ने देख लिया, आपको आइडिया मिल गया होगा, कॉमेंट करके ज़रूर बताने कि आप लोग को कैसी लगी, बागे में रेकॉर्डिंग दोनों स्मार्ट वाच की कॉलिंग कॉलिटी काफी बढ़िया है अब आते हैं फाइनली कंक्लूजन पर और बात करते हैं आप लोगो इन दोनों में कौन सी स्मार्ट वाच लेनी चाहिए, कौन सी ज़्यादा वैल्यू फर मनी है, तो यहर देखो आप लोगो यहाँ पर खुद भी डिसाइड कर सकते हो, मैंने जैसे आप लोगो बताया था, दोनों ही स्मार्ट वाचेज में आप लोगो सेम टो सेम बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलती हैं, और काफी ज़्यादा प्रीमियम भी लगती है दोनों ही स्मार्ट वाचेज, बट यहाँ पर मुझे फायर बोल डेगर लक्स थोड़ी ज्यादा स्ट्रॉंग लगी दोनों ही स्मार्ट वाचेज अपने प्राइस को जिस्टिफाई करती यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर ज्यादा है वैली फॉर मनी फायर बॉल डगर लक्स निकलके आती है, क्योंकि यह स्मार्ट वाच अभी आप लोगो सिर्फ पस्रिफ 3-4 डबल न की देखने को मिल जात करते हो, बस आज के लिए इतना ही, मैं उम्मीद करता हूँ, आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर आप लोग के वीडियो पसंद आई हो, तो लाइक कर देना हो, अब तक आप लोग ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो लाइक कर दो, मैं बिलूँगा आप लोग से नेक्स्टी वीडियो मैं तब तक के लिए, बाइ-बाइ